स्वागत है बच्चों आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा छः से सात प्रवाह कार्यपुस्तिका गणित का कार्यपत्रक नंबर चौंतीस, जो कि पेज नंबर 133 पर है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। भाजकता के नियम लिखना है। चार की भाजकता का नियम क्या होता है? अंतिम दो अंकों में चार का भाग जाना चाहिए। इसी प्रकार नौ का सभी संख्याओं का योग नौ से विभाजित हो। इसी प्रकार ग्यारह का क्या होगा? विषम संख्या के स्थानों का योग और सम स्थानों के स्थानों का अंक, जो अंकों का योग होता है, अंकों के योग का अंतर 11 से विभाजित हो या उसका अंतर शून्य हो जाए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन संख्या 10 से विभाजित है? जो विभाजित है उनके आगे हाँ लिखना है, जो नहीं होती है उनके आगे ना। पहले में हाँ 300 में, फिर हाँ आ जाएगा 107 में ना आ जाएगा। इसी प्रकार अगले में हाँ, बीच वाले में ना और नीचे वाले में हाँ। अगला देखिए, पहले में, नीचे वाले में ना, फिर हाँ, फिर ना। इसी प्रकार दो से विभाजित होने वाली संख्याओं के नीचे हाँ और ना लिखना है। पहली होगी, दूसरी होगी, तीसरी नहीं होगी, चौथी होगी, पांचवी होगी, छठी नहीं होगी, सातवीं नहीं होगी, आठवीं होगी और नौवीं भी होगी। इसी प्रकार पाँच का देखना है, हाँ हाँ ना, चौथे में हाँ, पाँचवें में ना, फिर हाँ, फिर सारे हाँ। अगला देखिए, निम्न के कथन को सत्य है असत्य हमें छांटना है। पहला देखिए, यदि कोई संख्या पाँच से विभाजित होती है तो दस से भी होगी, गलत है, क्रॉस लगा देंगे। जो छः से विभाजित होती है नौ से विभाजित होगी, गलत है। जो आठ से विभाजित होती है दो चार से होगी, बिल्कुल सही। अगला देखिए, विभाज्य के नियम के आधार पर जांच करनी है। किस किस से होगा आठ सौ चौबीस लिखा हुआ है, छः सौ पच्चीस किससे होगा पाँच से, बाकी सब जगह क्रॉस लगा देंगे। पाँच सौ उनतीस किसी से भी नहीं होगा, सब जगह क्रॉस। एक सौ इक्कीस ग्यारह से होगा, छः सौ अस्सी दो से, चार से, पाँच से, आठ से और दस से होगा। इसी प्रकार सातवां प्रश्न है, रिक्त स्थानों में ऐसा अंक लिखिए कि नौ से पूर्णतः विभाजित हो जाए। तो पहले वाला अंक दो जाएगा, इसमें एक लिख देंगे और इसमें तीन लिख देंगे। तो बच्चों ये था हमारा कार्यपत्रक नंबर चौंतीस, जो कि पेज नंबर एक सौ तैंतीस पर था। तो जुड़े रहे चैनल से, धन्यवाद।